नमस्कार, मैं लता तोमर कहानी किचन की से। तो आज हम बनाएँगे सूखे मटर की सब्ज़ी। तो हमने इस टाइप से मटर ले ली है और इसे पानी डाल के भिगो देंगे इस टाइप से और रात भर भीगने देंगे। तो ये दो तरह के मटर मिलेंगे मार्केट में, आप देख सकते हो। ये आता है एक सूखा मटर जो हरे रंग का होता है और ये पिचका सा रहता है, इसलिए इसे पिचका मटर बोलते हैं। तो या तो मार्केट में मिल जाए तो आप ये मटर ला सकते हो या फिर ये मटर ले सकते हो। ये सूखी मटर है तो ये तो आराम से मार्केट में मिल जाती है, वाइट कलर की होती है। तो जब मटर का सीज़न नहीं होता है ना तो इस टाइप की मटर आप बनाओगे ना, कई बार ये आलू टिक्की जो बनती है, मटर, मटरा बनते हैं, कुलचे मटरा, उसके लिए भी यही मटर काम में लेते हैं। तो बस इस मटर की सब्ज़ी बना रहे हैं हम। आप इन दोनों में नहीं बनाओ तो आप जो हरी मटर होती है ना, जो नॉर्मल मिल जाती है, और वो भी बना सकते हो। तो बस शुरू करते हैं बनाना। उसके लिए हम क्या करेंगे,
तो इसके लिए हमने आलू ले लिए थे, दो दो बड़े आलू हैं जिनको बॉईल करके काट लिया है और ये मटर है जिसे हमने रात भर के लिए भिगो दिया था। सुबह इसमें हमने धो के बॉईल कर लिया इसमें तीन चार सीटी लगाई तो बॉईल हो जाती है अच्छे से। ये सूखे मटर हैं, आप इसकी जगह पे हरे मटर भी बना सकते हो। तो चलिए हम शुरू कर कढ़ाई गरम करेंगे और इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चमचा जो रहता है वो भर के तेल डालेंगे। तेल गरम हो गया है तो इसमें हमने खड़ी लाल मिर्ची और साबुत गरम मसाले डाल दिए हैं, जैसे लौंग हो गई, चार पाँच काली मिर्ची हो गई, दालचीनी, तेज पत्ता और भून के इसमें डाल देंगे हम। दो बड़े प्याज डालेंगे बारीक कटे हुए और इनको भी हम ब्राउन होने तक भूनेंगे। ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है। और जब तक प्याज भुन रही है तब तक हमने क्या किया है, जैसे आठ कली ले ली है लहसुन की, आठ से दस, थोड़ा सा अदरक ले लिया है, थोड़ी सी हरी मिर्ची ले ली है और इसे क्या करेंगे, मोटा कूट लेंगे। आप पीस भी सकते हैं मोटा मोटा और कूट भी सकते हैं। तो हमारी ये प्याज ब्राउन हो गई है तो हम इसमें क्या करेंगे, जो हमने कूटा है ना, हरी मिर्ची, अदरक और लहसुन का पेस्ट, तो उसे डाल देंगे। अब हमने एक बॉल में लिए हैं दो टेबल स्पून भर के लिए हमने धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लिया है हमने हल्दी पाउडर, टीस्पून और आधा छोटा चम्मच डाला है, एक छोटा चम्मच डाला हमने लाल मिर्ची, आप अपने हिसाब से भी ले सकते हैं, और एक छोटा चम्मच गरम मसाला। इसे क्या करेंगे, दही या छाछ में दही फेंट लें, उसमें घोल बना लेंगे या छाछ में बना लेंगे और मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होता है, मसाला अच्छे से भुन जाता है। आप इसे सब्जी तैयारी करने से पहले भी बना के रख सकते हो तो अच्छे से ये भुन जाएगा मसाला। तो जब भूनते हैं ना तो इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है।
तो बस अब क्या करेंगे, इस मसाले को हम प्याज और इसमें डाल देंगे, जो हमारी प्याज भुन गई है तो इसमें डाल देंगे और इसे तेल छोड़ने तक भूनेंगे और मीडियम गैस पे भूनेंगे, बहुत तेज़ और बहुत धीमी नहीं करेंगे। और थोड़ा भुन गया है तो अब इसमें डाल देंगे हम कश्मीरी लाल मिर्ची। ये सिर्फ कलर के लिए होती है, इससे क्या होता है सब्ज़ी में कलर बहुत अच्छा आता है। तो फिर से भून लेते हैं इसे, अभी अच्छे से भुनानी है हमारा मसाला। मसाले का बिल्कुल रंग बदल जाएगा, कढ़ाई तेल छोड़ने लगेगी। मसाला भुनने की यही पहचान होती है। तो देखिए बिल्कुल सूख गया है, कलर बदल गया है। और तो इस टाइम पे हम डाल देंगे या तो दो छोटे टमाटर एक या एक बड़ा टमाटर। तो हमने मिक्सी में पेस्ट बना लिया है इसका टमाटर का, और जो मिक्सी में पानी होता है उसे भी धो के डाल दिया है। तो फिर से भूनेंगे, अब हमको फिर से मसाला भूनना पड़ेगा, टमाटर डाला है तो। और उसी टाइप से सूखने लगेगा, चलाते रहेंगे, नहीं कई बार मसाला नीचे जल भी जाता है। और ये हम डाल दिया है चना मसाला हो या करी मसाला, जो भी आपके पास हो वो डाल सकते हैं आप, नहीं हो तो भी चलेगा। और फिर से भून लेते हैं मसाले को। मसाला भुन गया है तो हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक डालेंगे इसमें। कोई कम खाता है कोई ज़्यादा खाता है तो अपने स्वाद से नमक डालें। और फिर से भून लेते हैं थोड़ा सा, वैसे तो भुन चुका है मसाला, पर थोड़ा सा और भूनेंगे। तो बस मसाला भुन गया है, इसमें बॉईल किए हुए आलू हमने डाल दिए हैं। और अब हम डालेंगे जो मटर बॉईल की है ना हमने, पानी सहित डाल देंगे। पानी नहीं फेंकना है मटर का, इसलिए धो के मटर बॉईल करें आप। और मिक्स करेंगे। तो पानी थोड़ा कम लग रहा है, इसमें हम और पानी डालेंगे, क्योंकि जब हम रख देते हैं मटर या छोले को तो वो थिक हो जाते हैं, तो इसमें थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालना चाहिए। अब इसे क्या करेंगे, मीडियम गैस पर ढक के रख देंगे। इसे थोड़ी देर पकाएँगे, 10 मिनट तक पकाएँगे। थोड़ी धीमी गैस कर देंगे अगर आपको लगता है पानी ज़्यादा जल रहा है तो, और बीच-बीच में खोल के देखते रहेंगे इस तरह से। तो बस हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है और आपको पसंद आती है तो आप लाइक, कमेंट्स और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और लास्ट में इसमें डाल देंगे हम हरा धनिया काट के, ज़्यादा सा डालें, हमारे पास थोड़े थे इसलिए तो कम डाले हैं।